हेलो एवरीवन वेलकम टो वाइफाइ स्टड़ी विच पार्ट ओफ अनकेडमी गुरूप दोस्तों रेलवे गुरूप डी एक्जाम के लिए एक और नया प्रेक्टिस सेट में लेके आ गया हूं अगर आपको इस स्रीज पूरी पसंद आ रही है तो प्लीज इसको लाइक भ आप लोग फोलो कर सकते हैं प्लस सब्सक्रिप्शन के सारे बेनेफिट जासे के लाइफ क्लासे स्टक्चर्ड कोर्स वीकली टेस्ट अलिमिंट एक्सिज और भी सारे बेनेफिट आपको तब बिलते हैं जब आप किसी भी कैटेगरी में प्लस सब्सक्रिप्शन करते हैं औ तर्गेट दिसंबर बैज दोस्तों SSE CGL के लिए इसमें आप लोग अन्रोल कर सकते हैं अंतिम प्रार बैज गुरूप D के लिए इसमें अन्रोल कर सकते हैं आप लाइब क्लास में और आफ्टर लाइब क्लास में दोनों में डाउट कूछ सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को प्लीज प्रॉयंट तक देखेगा दोस्तो आज की वीडियो का पहला कोशन है गोल्डन हैंड से योजना को किसके रूप में जाना जाता है तो इस कोशन का आप सही आंसर बताएगा कि क्या होगा मेरे प्यारे दोस्तो पहले तो आप लोग को ये पता होना चाहे कि Gold Hand Sake जो ये उज़ना है ये क्या है ये Voluntary Retirement इस Question का जो Right Answer एको Option B होगा Voluntary Retirement यानि कि समय से पहले जब किसी को Retirement देना होता है Unscheduled Retirement भी जिसको अंबोलते है उसको some benefits उसको दे करके कुछ amount दे करके उसको retire कर दे जाता है तो उसको voluntary retirement कहते है तो इस question का सही answer option भी हो जाएगा ठीक है? चले अगला question आता है भारती सविधान में निमलिकित अनुछेद में निर्दारित परकिरिया के अनुसार संसोधन किया जा सकता है यानि कि किस article में एक संसोधन की परकिरिया के बारे में बताया गया है कि सविधान में जो संसोधन होगा दोस्तों वो किस परकिरिया के तहत होगा वो article 368 हमें बताता है तो इस question का जो right answer होगा that is option A अगला question आता है कि नीती आयोक के उपाध्यक्स कौन है? नीती आयोक के उपाध्यक्स कौन है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस question का जो right answer होगा that is option बिल्कुल सही है राजीव कुमार ठीक है नीती आयोक के उपाध्यक्स कौन है? राजीव कुमार इस दा right answer तो यह है आपको याद रखना है अगला question आता है कि विजे नगर सहर को खालिस्थान के रूप में भी जाना जाता है तो यहाँ पर जो right answer होगा दोस्तों वह है आपका होने वाला है हमपी क्या होगा? हमपी इस दा right answer तो विजे नगर सहर को हमपी के नाम से भी जाना जाता है यह है वरतमान में बेलारी जिले में स्थीत है दोस्तों इसकी स्थापना 1336 में हरीहर परसाद और संगम वंस के उनके भाई बुक्का राय पर्थम ने की थी तो यह चीज भी आप याद आख सकते है कोशन आता है तुगलक वंस के निमलिकित में से की सुल्तान ने चांदी के इस्थान पर तामबे के सिक्के जारी किये तो क्या होगा राइट आंसर? मेरे प्यारे दोस्तों इस कोशन का सही उत्तर होगा महमद बिन तुगलक महमद बिन तुगलक इस्थार राइट आंसर यह आप लोगों को याद रखना है अगला कोशन है निमलिकित में से कौन सा सेत्र या सेत्र भुकम के लिए सबसे अधिक परवण है तो मेरे प्यारे दोस्तों बिल्कुल सही है इस कोशन का राइट आंसर होजेगा गंगा बरंपुत्र घाटी यानि की ओप्शन भी राइट आंसर हो जाएगा ठीक है जी नेक्स्ट कोशन आता है सहत जिसमें चीनी की मात्रा अधिक होती है वह सरना नहीं है क्योंकि क्योंकि दोस्तो इस question का right answer होने वाला है bacteria cannot survive in a active state in solution of high automatic strength as water is drawn out यानि कि इसको मैं बताऊं तो उच प्रासनिय सक्ति में के घोल में bacteria सक्रिय अवस्था में जिवित नहीं रह सकते हैं क्योंकि पानी निकाला जाता है ठीक है तो यह आप लोगों को याद रखने है अगला question क्या कहता है दोस्तो नेमिन तापमान पर सीशा खालिसान के रुप में वहवार करता है तो यह जो वहवार करता है दोस्तो यह superconductor ठीक है superconductor के रूप में वहवार करता है यानि की b right answer हो जाएगा अगला question next is network में एक छोटे से संदेश को एक station से दूसरे station के बीच भेजने के लिए उप्योग किया जाता है के रूप में जाना जाता है दोस्तो right answer हो जाएगा token यानि की A is the right answer तोकन सूचना की विशेश सरंकला है जो network में यात्रा करती है यह एक ticket के रूप में कारिय करता है जो computer को network में संदेश भेजने की अनुमाती देता है इसके अलावा network में केवल एक token है जो एक सुनिचित करता है कि कोई भी दो computer एक ही समय में संदेश ने भेजे next question है निमलिकित में से कौन एक प्राकृतिक बहुलक है तो right answer बता दीजे दोस्तो यहाँ पे जो right answer होगा that is starch टीक है डी right answer हो जाएगा यह आप कहा दखना है starch एक प्राकृतिक बहुलक है अगला question है निमलिकित में से कौन सा स्तंधारी अंडे देता है तो इस question का right answer हो जाएगा platypus यानि की D right answer हो जाएगा platypus दोस्तो इस्तंधारी है जो अंडे देता है यह एक ओस्टेलिया में पाए जाने वाला एक अन्य चार इकिड़ना नाम की परजाती के है ठीक है यह मैं बताओ आपको कैसा दिखता है अब कैसा बताओ चुहे type का होता है ठीक है ना तो आप इसको याद एक सकते है अकबर का मकबरा निमलिकित में से किस स्थान परिस्थी था दोस्तो अकबर का मकबरा सिकंद्रा में स्थी था यानि की option यह रएटांस हो जेगा यदा भी मकबरा अकबर के समय में ही पूरा हो गया था संग்मरमर में मकबरे के सिर्श भाग का निर्मान उनके बेटे जहागीर ने किया था और मकबरे की इमारत दोस्तो एक चार इस तरी है मतलब चार एक बीच में मतलब मकबरा और चार उसमें चारों तरब को पीलर टाइप अठीक है नकली मकबरा है, ठीक है, इसको बोलते हैं सही है, नमलकित में से किस चेत्र के साथ पंडित भीम सेन जोसी सम्बंदित है, तो ये क्लासिकल म्यूजिक से सम्बंदित है, यानि कि ओप्षन आपका सी हो जाएगा, ठीक है, चलिए, संयुक्त रास्त की सुरक्षा प्रिशत में दस एस्थाई सदेश्य सामिल है, कितने यहर के लिए, तो गाइस, दो साल के लिए, यानि कि टू यहर्स इस दा रेट आंसर, ये आपके दखना है, नेक्स है, त्रिप्रिटक खालिस्थान की पवित्र पुस्तके हैं, तो ये बुद्धिस्थ की यानि कि डी रेट आंसर हो जाएगा, नेक्स कोश्चन है, यदि कोई देश अपनी मुद्रा का मुल्यन करता है, तो उसका खालिस्थान, उसका एक्सपोर्ट बिकम चीपर, एन इंपोर्ट बिकम कोस्ट लियर हो जाता है, यानि कि निर्याद सस्ता और आयात महेंगा हो जाता है, तो रेट आंसर इस ऑप्शन है नेक्स है, निमलेकित में से कौन सी अधातू दरव्य अवस्था में अपरूपता परदसित करती है, तो गंदा क्याने की सलफर इस दा रेट आंसर, ओप्शन बी रेट आंसर हो जाएगा दोस्तों, जीडिपी अनिकी सकल घरेलू उत्पात सुचकांग उप्यों का चेत्री है, वित्रण है तो किसी देश का आर्थिक विकास पता चलता है दोस्तों, जीडिपी से, सोरी, राइट आंसर इस बी ठीक है दोस्तों, रागनी खालिस्तान राज्य से सम्बंदित लोक गीत का एक लोक प्रियर रूप है तो रेट आंसर बता दीजे क्या होगा तो यहाँ पे जो रेट आंसर होगा दोस्तों, वो हो जाएगा हर्याना यानि कि C इस दा रेट आंसर नेक्स है, निमलकित में से कि सीमा को रेड कलिफ रेखा के नाम से जाना जाता है दोस्तों, इंडिया और पाकिस्तान के बीच की रेखा को रेड कलिफ के नाम से जाना जाता है तो यह आपको याद रखना है DP का कुमारी निमलकित में से किस खेल से संबन्दित है तो DP का कुमारी आर्चरी यानि की तीरंदाजी से संबन्दित है तो इस question का right answer ए हो जाएगा ठीक है DP का कुमारी तीरंदाजी से जुड़ी है वह है पूर्व विष्व नंबर 1 और उसकी वरतमान नंबर 5 जो की 2010 के Commonwealth गेम में महिला व्यक्तिकत और टीम इस परदा में संपदक जीती थी दोस्तो इबोला सब्द का अर्थ क्या है दोस्तो पस्चिम अफ्रीका में एक वाइरल बिमारी का परकोप इसका अर्थ है तो इस कोश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन है एड्स का वाइरस मुख्य रूप से खालिस्तान की व्रदी को प्रभावित करता है तो राइट आंसर इस बिल्कुल सही है रक्त में टी को सिकाए यानि की ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर निम्लिकित में से कौन माइट्रोजन युक्त उर्वक नहीं है सूपर फास्पीट इस कोशन का दोस्तो रेट आंसर हो जानि की डी इस दा रेट आंसर ठीक है कोशन आता है परम सुन्य वहत आपमान है जिस पर जिसमें जो दोस्तो गैस में अर्णिक गती बंद हो जाएगी इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा तो चलिए यहीं तक रखते हैं दोस्तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए और नेक्स चलते हैं ऐसे हर बार आपको नेक्स नेक्स वीडियो मिलती रहेगी और आप सारी वीडियो को देखते रहेए और इस वीडियो को भी पूरा इंड तक देखेगा चलिए और देखे गाईज एक बहुत ही अच्छा फीचर जो की अनेकेडमी पर आपको मिल जाता है जहां पर आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी इनेप्रोपेट कंटेंट इन दे वीडियो मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो की स्टडी से लेटेड नहीं था एक तो दिन में होती है दुस्तो धाई बजे ठीक है और एक होती है रात को ग्यारा बजे दोनों ही इंपोर्टेंट है और दोनों क्लासिस को आप कैसे देख पाओगे नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा अनेकेडमी प्रोफाइल का लिंक उस पे क्लिक करना है फोलो कर लेना है और फोलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशन साने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे ठीक है तो चलिए मिलते है न